नमस्कार दोस्तों मेरा नमेसातीस और आपका बहुत-बहुत स्वागत एक और नए वीडियो में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फायर बॉल्ट के स्मार्ट वाज को अपने फोन के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं को टाईम और डेट साहि करते हैं तो सबसे पहले हमको एप डाउंलोड करना पड़ेगा फोन से ने की लिए एक डाउंलोड करना है इसके यह इसमार्ट वाज है फायर बाल का कोई सब यह समार्ट वाज वो डाफिट आप से कनेक्ट होता है क्योंकि फ्रेंट मैं आपको यहां पर दिखा भी देता हूं, जैसे यहां पर हम फीचर्स खोलेंगे, तो यहां पर सेटिंग में सबसे लास्ट में जाएंगे, तो हमको यहां पर QR कोड मिल जाता है, यहां पर जाएंगे, यहां पर QR कोड मिल जाएगा, यहां पर दाफिट का लोगों भी दिया गया, यहा क्लिक करने के बाद तो हम यहां पर यहां पर इसके लाउ करने के लिए तो हम यहाँ पर इसको don't allow करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर allow कर देंगे तो notification यहाँ पर pop-up so करता रहेगा, तो अच्छा नहीं लगता है, तो यहाँ से इसको don't allow कर देते हैं, उसका अपका जो एफ है यहाँ पर खूल जाएगा, कुछ इस तरीके से यहाँ पर so हो जाएग तो यहाँ पर टुडे एक्टिविटी जो करेंगी जब आपका smartwatch connect रहेगा, यहाँ पर step आपका से लिप मुनेटरिंग, heart rate जो है, सब कुछ यहाँ पर बताएगा, तो connect करने के लिए friends हम लोग को यहाँ पर click करना है, यहाँ पर click किस जगा, add a device पर आपको simply click करना है, click करने यहाँ पर बोल रहे, location को allow करने के लिए, on करने के लिए, यहाँ से allow कर देंगे, near way device को allow कर दीजेगा, ठीक है, उसके बाद देखिए, यहाँ पर scan start हो गया, location को और Bluetooth को दोनों को आपको on करना पड़ेगा, तो यहाँ पर Bluetooth का option आ गया है, तो हम लोग यहाँ से Bluetooth को on कर चुक वह भी है smart watch होगा, वह so हो जाएगा, मेरा fireboard का है, दूसरा भी है smart watch, यहाँ पर search में आ रहा है, लेकिन यह fireboard को हमको connect करना है, तो यहाँ पर हम simply click करेंगे, click करेंगे, उसके बाद देखिए, यहाँ पर connecting स्टार्ट हो रही है, और जैसा यह connect होगा, time और date अपने आप इसक और यहाँ पर देखिए, Friday 8-11, यानि date भी हाँ पर सही हो गया, और time भी सही हो गया, तो कुछ इस तरीके से आप भी अपने smart watch को connect कर सकते हैं, फोटो लगा सकते हैं, साड़े features को इसके use कर सकते हैं, इसके उपर में detail video बना चुका हूँ, कि DAFIT app में आपको क्या-क्या settings मिल तो जाके वीडियो को देख सकते हैं, उसके बाद भी friends आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, किसी भी smart watch में, तो आप में इसे comment करके पूछ सकते हैं, तो उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, च